नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है उत्तराखंड रिवीजन सीरीज़, और इस सीरीज़ का आज हमारा ये थर्टीन्थ पार्ट है। अभी तक हमने इस सीरीज़ के अंदर पूरे उत्तराखंड का रिवीजन किया है। पिछले वीडियो में हमने उत्तराखंड के जो लोकगीत, लोक नृत्य थे उनके बारे में बात करी, और आज हम उत्तराखंड के जो प्रमुख त्यौहार हैं, मेले हैं, उत्सव हैं, इनके बारे में इनके शॉर्ट नोट्स को यहाँ पर पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक जो प्रीवियस पार्ट है इस सीरीज़ के, इस सीरीज़ को देखने से आपका जो पूरा उत्तराखंड का रिवीजन है कम समय में आपका पूरा रिवाइज हो जाएगा। तो अगर आपने अभी तक प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट मैंने इनको बनाया है। पहला पॉइंट है, किस अवसर पर भैला खेला जाता है। देखिए जो ये भैला नृत्य है ये आपके कौन से त्यौहार के अवसर पर खेला जाता है? दीपावली के अवसर पर खेला जाता है और मुख्यतः जौनसारी जनजाति के द्वारा ये खेला जाता है। ठीक है, तो भैलो नृत्य कब होता है? दीपावली के अवसर पे। दूसरा पॉइंट है, राज्य में होली की प्रचलित शैलियां कितनी हैं? तो देखिए राज्य के अंदर होली की आपकी दो शैलियां प्रचलित हैं, खड़ी और बैठकी होली। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, किस त्यौहार को बसंत उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है? तो आपको ऑप्शन दिए जाएंगे और पूछा जाएगा इनमें से कौन सा त्यौहार है जिसे बसंत उत्सव के रूप में भी मनाते हैं। सही आंसर है जो फूल संक्रांत का त्यौहार होता है, जिसे हम फूलदेई का त्यौहार भी कहते हैं, इसी को बसंत उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, जो हिंदू वर्ष का पहला दिन होता है, यानी कि जो चैत का महीना होता है, चैत के महीना का जो पहला दिन होता है, उस दिन ये त्यौहार मनाया जाता है। नेक्स्ट है, किस त्यौहार को पौधरोपण के रूप में मनाया जाता है? तो पौधरोपण के रूप में जो हरेला पर्व होता है, हरेला त्यौहार, इसको मनाया जाता है। ठीक है, हरेला पर्व कब मनाया जाता है? तो जो आपका श्रावण मास होता है, श्रावण का महीना होता है, उसके पहले दिन हरेला मनाया जाता है। नेक्स्ट है, कुमाऊं का प्रसिद्ध पशुओं का त्यौहार कौन सा है? देखिए कुमाऊं का प्रसिद्ध पशुओं के त्यौहार की अगर मैं बात करूं तो वह है खतड़ुआ त्यौहार। मुख्यतः ये आपका जो गायों के लिए प्रसिद्ध है, इसीलिए इस त्यौहार को गे त्यौहार त्यार या गाय का त्यौहार भी कहा जाता है। तो खतड़ुआ त्यौहार आपका पशुओं से संबंधित है, मुख्यतः गाय का त्यौहार है। इसकी शुरुआत लक्ष्मीचंद के शासनकाल में हुई थी। ठीक है, पूरी डिटेल में हमने पढ़ा था जब हमने चंदवंश पढ़ा था, और यहाँ पे हम बिल्कुल शॉर्ट नोट्स में पढ़ रहे हैं। अगर आपको ये वाला टॉपिक, जितने भी मेले हैं इनको अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो हम हमारी जो सीरीज़ है परीक्षावाणी की चैप्टर वाइज सीरीज़, हम उसको ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, आप उसको वहाँ पे डिटेल में पढ़ सकते हैं। जो पहले पढ़ चुके हैं वो यहाँ पे अपना क्विक रिवीजन कर सकते हैं। चलिए, उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा क्योंकि बिल्कुल टू the point मैंने इस चैप्टर के नोट्स यहाँ पे बनाए हैं।
नेक्स्ट है, रक्षाबंधन के त्यौहार को गांवों में क्या कहा जाता है? देखिए जो रक्षाबंधन होता है गांवों में इसे जन्मों पुण्यों के नाम से जाना जाता है और ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, श्रावण एवं पौष माह में लगातार 22 दिन तक आयोजित होने वाला त्यौहार कौन सा है? आपको सीधा पूछेगा, अगर इतना डिटेल में भी ना पूछा, आपको सीधा पूछेगा लगातार 22 दिनों तक आयोजित होने वाला त्यौहार कौन सा है, तो ये है आपका बैंसी त्यौहार। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। बैंसी त्यौहार एक प्रकार का ये एक धार्मिक त्यौहार है और इसमें जो लोग होते हैं वो अपने लोक देवताओं की यहाँ पे पूजा करते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, कुमाऊं में फसल काटने के उपलक्ष्य में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? कुमाऊं के अंदर फसल काटने के उपलक्ष्य में कलाई त्यौहार मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, दो तरीके से पूछ सकता है। पहला, कुमाऊं में फसल काटने के उपलक्ष्य में कलाई त्यौहार। दूसरा पूछेगा कलाई त्यौहार कब मनाते हैं, तो फसल काटने के उपलक्ष्य में। नेक्स्ट है, गांवों को बीमारी से बचाने के लिए कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो गढ़वाल के क्षेत्र में मुख्यतः ये त्यौहार मनाया जाता है गांवों को बीमारी से बचाने के लिए। कौन सा त्यौहार है? यहाँ पे सारा त्यौहार। देखिए जो ये सारा त्यौहार है गढ़वाल में मनाया जाता है और गांवों को बीमारी से बचाने के लिए इसको मनाया जाता है। इस त्यौहार में जो नंदा देवी है उनके दूतों की आराधना यहाँ पे की जाती है, जिससे गांवों को बीमारी से बचाया जाए। नेक्स्ट है और इंपॉर्टेंट है, संतान कल्याण के लिए कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो संतान के कल्याण के लिए यहाँ पे भिरोली उत्सव या भिरोली जो ये त्यौहार है ये मनाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, महासू देवता का त्यौहार कौन सा है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महासू देवता इनका एक प्रसिद्ध त्यौहार है जागड़ा त्यौहार। ठीक है, तो जागड़ा किसका त्यौहार है? महासू देवता का त्यौहार है। जौनसार क्षेत्र में श्रावण मास में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो देखिए जौनसार में जो श्रावण में जो त्यौहार मनाया जाता है ये है आपका नुनाई त्यौहार। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, भेड़ पालकों के लिए प्रसिद्ध है, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। गंगा दशहरे का त्यौहार कब मनाया जाता है? देखिए गंगा दशहरा का त्यौहार ये आपका ज्येष्ठ दशमी को मनाया जाता है। अब कुछ यहाँ पे प्रमुख त्यौहार हैं, इनके साथ मैंने शॉर्ट नोट लिखे हैं, तो इनको जल्दी से रिकॉल करते हुए चलते हैं और फिर चलेंगे जो हमारे मेले हैं उनकी तरफ। घी संक्रांत की बात करें, इसको ओलगिया के नाम से भी माना जाता है, जाना जाता है और यह त्यौहार आपका जो सितंबर का मध्य होता है, मुख्यतः 15 सितंबर को ये मनाया जाता है और इस दिन घी खाना शुभ माना जाता है। तो आपको पूछा जाएगा किस त्यौहार में घी खाना शुभ माना जाता है? ओलगिया त्यौहार, जिसे घी संक्रांत भी कहते हैं और सितंबर के मध्य में ये मनाया जाता है।
नेक्स्ट नेक्स्ट है मकर संक्रांति, जिसे घुघुतिया का त्यौहार भी कहते हैं, ठीक है। मकर संक्रांति का ये जो त्यौहार है वैसे तो पूरे उत्तराखंड में मनाया जाता है, लेकिन मूल रूप से इसे कुमाऊं का त्यौहार कहा जाता है, ठीक है। मूल रूप से इसे कुमाऊं का माना जाता है और इसी त्यौहार के अन्य नाम है घुघुती तैयार या काले कौवा त्यौहार। तो आपको सीधा प्रश्न बनेगा, काले कौवा त्यौहार किस त्यौहार को कहते हैं? तो जो मकर संक्रांति का त्यौहार है इसे कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है संवत्सर प्रतिपदा त्यौहार। देखिए जो ये संवत्सर प्रतिपदा त्यौहार है आपका, ये आपके जो चैत्र शुक्ल होता है ये त्यौहार तब मनाया जाता है। और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है इसका है कि इस दिन हरेला बोया जाता है, ठीक है। तो हरेला किस त्यौहार में बोया जाता है? तो संवत्सर प्रतिपदा त्यौहार के जो त्यौहार होता है इस दिन हरेला को बोया जाता है। नेक्स्ट है दशहरा। दशहरे की बात करें तो जब शीतकालीन नवरात्रि आती है तो वहाँ पे 10 दिनों तक यहाँ पे रामलीला का आयोजन होता है। जो 10 दिन होते हैं उसमें पहले दिन हरेला को बोया जाता है। ऊपर हमने पढ़ा कि संवत्सर प्रतिपदा त्यौहार में भी हरेला बोया जाता है। देखिए उत्तराखंड के कुछ क्षेत्रों में कुछ जगहों पर संवत्सर प्रतिपदा का जो त्यौहार है तब बोया जाता है हरेला, और कुछ जगहों पर दशहरे के समय जो नवरात्रि शुरू होते हैं दशहरे से पहले पहले दिन हरेला बोया जाता है और अंतिम दिन जिस दिन दशहरा होता है उस दिन इसको काट लिया जाता है। नेक्स्ट है चैंतोल पर्व या चैंतोल उत्सव, ठीक है। जो ये आपका चैंतोल पर्व है ये आपका पिथौरागढ़ में मुख्यतः मनाया जाता है, ठीक है। कुमाऊं का है लेकिन मुख्यतः पिथौरागढ़ में इसको मनाया जाता है। इस उत्सव में या इस मेले में जो स्थानीय देवता हैं, देवल समेत देवता, इनकी पूजा यहाँ पे की जाती है, ठीक है। तो चैतौल पर्व आपके मुख्यतः पिथौरागढ़ में मनाया जाता है और इसमें जो देवल समेत देवता हैं इनकी पूजा यहाँ पे की जाती है। जो देवल समेत देवता हैं इनको शिवजी का अंश माना जाता है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। और इस उत्सव का या इस मेले का आयोजन हर 2 से 3 साल में एक बार होता है। अब यहाँ पे हम कुछ प्रमुख मेले और पर्वों की यहाँ पे बात करेंगे। चलिए मेले से शुरू करेंगे। पशुओं के क्रय विक्रय के लिए प्रसिद्ध मेला कौन सा है? तो पशुओं के क्रय विक्रय के लिए प्रसिद्ध मेला आपने बताना है, तो सही आंसर होगा सोमनाथ मेला। जो ये आपका सोमनाथ मेला है ये पशुओं के क्रय विक्रय के लिए काफ़ी प्रसिद्ध मेला है। पेपर में पूछा जा चुका है कहाँ लगता है, तो सोमनाथ मेला आपके अल्मोड़ा में लगता है, ठीक है। लेकिन जब इसको पूछा गया था और डिटेल में पूछा गया था, अल्मोड़ा के अंदर पाली पछांव का क्षेत्र है और वहीं पर एक जगह आती है पाली पछांव क्षेत्र है एक मासी, तो मासी में सोमनाथ मेला आपका लगता है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जनपद पूछेगा अल्मोड़ा, पर्टिकुलर जगह पूछेगा तो पाली पछांव क्षेत्र मासी में ये मेला लगता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
दूसरा है यहाँ पे पॉइंट, गणनाथ मेला किस जनपद में लगता है? देखिए गणनाथ मेला जो है ये भी आपके अल्मोड़ा जनपद में लगता है और ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सीधा पूछेगा गणनाथ मेला, आप बताएंगे अल्मोड़ा जनपद में ये लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है जागेश्वर धाम में एक माह तक लगने वाला मेला कौन सा है? जागेश्वर धाम, जो आप जानते हैं जागेश्वर धाम अल्मोड़ा में है और जटागंगा नदी के तट पर ये स्थित है। इसको उत्तराखंड का पांचवां धाम भी कहते हैं और यहाँ पर एक महीने तक लगने वाला मेला है श्रावणी मेला। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। यह मेला भी आपके संतान प्राप्ति के लिए प्रसिद्ध मेला है, ठीक है। जो ऊपर हमने गणनाथ मेला पढ़ा वह भी संतान प्राप्ति के लिए एक प्रसिद्ध मेला है। नेक्स्ट है चंपावत के बाराकोट में लगने वाला मेला कौन सा है? चंपावत में लगता है आपका लड़ी धूरा मेला, लेकिन अगर पर्टिकुलर जगह पूछेगा तो चंपावत के बाराकोट में एक मेला लगता है लड़ी धूरा मेला। चंपावत में पशुओं के स्वास्थ्य के लिए किस मेले का आयोजन किया होता है? तो चंपावत में पशुओं के स्वास्थ्य के लिए मानेश्वर मेला लगता है। दो तरीके से पूछेगा, सीधा पूछेगा मानेश्वर मेला कहाँ लगता है? चंपावत में। क्यों लगता है? तो पशुओं के अच्छे स्वास्थ्य के लिए यह मेला लगता है चंपावत के अंदर। नेक्स्ट है थल मेले का आयोजन कहाँ होता है? देखिए थल मेला जो है ये आपके पिथौरागढ़ में यह मेला लगता है। कब इसकी शुरुआत होती है? तो 13 अप्रैल 1940 में इस मेले की शुरुआत हुई थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपका थल मेले से पूछा जाता है कि जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसकी स्मृति में कौन सा मेला लगता है, तो वो है आपका थल मेला, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड आप जानते हैं 13 अप्रैल 1919 को हुआ था और उसी की स्मृति में 13 अप्रैल 1940 से इस मेले की शुरुआत करी गई पिथौरागढ़ के अंदर। नेक्स्ट है काली और गोरी नदी के संगम पर कौन सा मेला लगता है? देखिए काली गंगा और गोरी गंगा इन दोनों के संगम पर लगता है जौलजीवी मेला और ये बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है। जौलजीवी मेला मुख्यतः सा आपके 14 नवंबर को शुरू होता है, 14 से 19 नवंबर के बीच तक ये लगता है जौलजीवी मेला। कहाँ लगता है? पिथौरागढ़ में काली और गोरी गंगा जो है इनके संगम पर, ठीक है। जौलजीवी मेले की अगर मैं शुरुआत की बात करूं, इस मेले की शुरुआत 1914 में की गई थी। किस व्यक्ति के द्वारा यह मेला शुरू किया गया था? कमेंट करेंगे आप जरूर इसका आंसर, ठीक है। कमेंट करके आपको बताना है ये जो जौलजीवी मेला है 1914 में किस व्यक्ति ने इसको शुरू किया था। नेक्स्ट है चैती मेला किस जनजाति से संबंधित है? देखिए जो ये चैती मेला है यह मेला आपका जो बाला सुंदरी देवी मंदिर है वहां पर यह मेला लगता है और ये मेला बोक्सा जनजाति से संबंधित है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चैती मेला जो बाला सुंदरी देवी मंदिर है और यहाँ पे ये मेला लगता है बोक्सा जनजाति का ये सबसे बड़ा मेला है। और जो बाला सुंदरी देवी मंदिर है, यहाँ पे जो ये देवी हैं बाला सुंदरी देवी, ये चंद राजाओं की कुल देवी भी इनको माना जाता है। तो दो तीन पॉइंट जो आपको यहाँ से याद रखने हैं। नेक्स्ट है धनुष बाण के लिए, धनुष बाण युद्ध के लिए प्रसिद्ध मेला कौन सा है? तो देखिए धनुष बाण युद्ध के लिए प्रसिद्ध है बिस्सू मेला। बिस्सू मेला आपके उत्तरकाशी में लगता है और जौनसार क्षेत्रों में भी इस मेले का आयोजन किया जाता है। तो दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। धनुष बाण युद्ध के लिए कौन सा मेला प्रसिद्ध है? बिस्सू मेला उत्तरकाशी में भी लगता है और जो जौनसार क्षेत्र है यहाँ पर भी ये मेला लगता है। इस मेले में धनुष बाण का युद्ध होता है, धनुष बाण युद्ध होता है यहाँ पे, और उस युद्ध को स्थानीय भाषा में ठोटा खेलना कहा जाता है। नेक्स्ट है सतपुली में दनगल मेले का आयोजन किस अवसर पे होता है? सतपुली के अंदर जो दनगल मेला है, कई बार पूछा गया है दनगल मेला कहाँ लगता है, तो पौड़ी गढ़वाल के सतपुली में यह मेला लगता है। और यह मेला कब लगता है? तो महाशिवरात्रि के अवसर पर यह मेला लगता है, ठीक है। तो आपको जगह भी याद रखनी है, पौड़ी का सतपुली में यह मेला लगता है। युद्ध में शहीद हुए लोगों की याद में टिहरी में लगता है। तो देखिए युद्ध में जो व्यक्ति या जो लोग शहीद हुए हैं उनकी स्मृति में टिहरी के अंदर रणभूत कौथिक मेला लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है पौराणिक तिमुंडा मेला कहाँ लगता है? देखिए जो पौराणिक तिमुंडा मेला है ये आपके चमोली के जोशी मठ में लगता है, ठीक है। तो तिमुंडा मेला कहाँ लगता है? जोशी मठ में। जनपद पूछेगा, चमोली डिस्ट्रिक्ट में ये लगता है। यह मेला कब लगता है? तो देखिए जब बद्री विशाल यानी कि बद्रीनाथ धाम के कपाट जब खुलने वाले होते हैं तो उनके कपाट खुलने से पहले का जो भी शनिवार है उस शनिवार को इस मेले का आयोजन किया जाता है। प्रश्न बन सकता है कि बद्रीनाथ धाम के कपाट खोलने से पहले कौन सा मेला लगता है? तिमुंडा मेला। गौचर मेले की शुरुआत कब हुई थी? देखिए गौचर मेला ये आपके चमोली में लगता है, गौचर में लगता है, और इस मेले की शुरुआत 14 नवंबर 1943 में हुई थी, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, गौचर मेले के बारे में पूछा जाता है। गौचर मेला 14 नवंबर को शुरू हुआ, 1943 में इसकी शुरुआत हुई, और किसके द्वारा इस मेले को शुरू किया गया ये भी पूछा जाता है, तो बर्नेडी ने इस मेले की शुरुआत करी थी। नेक्स्ट है भद्राज देवता मेला कहाँ लगता है? तो देखिए भद्राज देवता मेला ये आपके कहाँ लगता है? तो मसूरी के निकट इस मेले का आयोजन होता है, ठीक है। देहरादून में मसूरी के निकट ये मेला लगता है। अन्य प्रमुख यहाँ पे मेले और पर्व हैं, इनको हम यहाँ पे देख लेते हैं। चलिए श्यालदे बिखौती मेला काफ़ी प्रसिद्ध मेला है, पेपर में पूछा जाता है। श्यालदे बिखौती मेला आपके द्वाराहाट अल्मोड़ा में यह मेला लगता है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और इस मेले में जो झोड़ा और भगनौल नृत्य है, इस मेले में वो नृत्य किए जाते हैं। तो पूछा जा सकता है किस मेले में झोड़ा और भगनौल नृत्य किए जाते हैं, तो यह है आपका श्यालदे बिखौती मेला, जो कि अल्मोड़ा के द्वाराहाट विभांडेश्वर में यह मेला लगता है, ठीक है। एक और चीज़ आपको इसको ध्यान रखना है कि यह मेला जो है, जो आपका श्यालदे बिखौती मेला, ये बैसाख के महीने में मनाया जाता है। बैसाख का जो पहला दिन होता है उस दिन बिखौती मेला लगता है, और जो उस दिन की रात होती है, यानी कि जो पहली रात होती है बैसाख की, उस दिन स्यालदे मेला लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है श्री पूर्णागिरी मेला। श्री पूर्णागिरी मेले की अगर मैं बात करूं तो टनकपुर के निकट में अन्नपूर्णा शिखर है और वहां पर एक मंदिर है श्री पूर्णागिरी मंदिर। तो टनकपुर के निकट जो अन्नपूर्णा शिखर पर मंदिर है श्री पूर्णागिरी मंदिर, और यहीं पर लगता है पूर्णागिरी मेला। कब लगता है? तो चैत्र माह में ये मेला आपका लगता है, ठीक है। पूछा जा चुका है चैत्र माह में। आपको ऐसा प्रश्न पूछा गया था कि पूर्णागिरी मेला किस अवसर पे लगता है या कब लगता है, तो चैत्र माह में ये लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है आषाढ़ी कौथिक या बगवाल मेला। आषाढ़ी कौथिक मेला भी इसको कहते हैं और बगवाल मेला भी इसको कहा जाता है। यह मेला आपके श्रावण मास में लगता है। देवीधुरा चंपावत में इस मेले का आयोजन होता है। देखिए देवीधुरा के अंदर एक मंदिर है, माँ बाराही देवी मंदिर, और उस मंदिर में इस मेले का आयोजन होता है, ठीक है। रक्षाबंधन पर यह इसके अंदर रक्षाबंधन के अवसर पर यह मेला लगता है चंपावत में, जहां पे पाषाण युद्ध यानी कि पत्थर का युद्ध यहां पे किया जाता है, जहां पे इस चीज़ को स्थानीय भाषा में हम बगवाल कहते हैं, यानी कि बगवाल वहां पे खेला जाता है, ठीक है। कब? रक्षाबंधन के अवसर पर। लेकिन ये जो बगवाल है ये अल्मोड़ा में भी खेला जाता है, अल्मोड़ा में भी यह लगता है, लेकिन अल्मोड़ा के ताकुला ब्लॉक में ये दीपावली के अवसर पर खेला जाता है, ठीक है। यहाँ पे पाषाण युद्ध होता था, यानी कि एक दूसरे के ऊपर पत्थर मारे जाते थे, लेकिन 2013 के बाद से जो बगवाल खेला जाता है यहाँ पे, ये फूलों और फलों से खेला जाता है, यानी कि अब पत्थरों की जगह पर यहाँ पे फल और फूल एक दूसरे पर मारे जाते हैं, ठीक है। बगवाल खेलने वालों को यहाँ पे धोखे कहा जाता है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसमें जो बगवाल खेलने वाले लोग होते हैं उनको चार खामों में, चार ग्रुप्स, चार समूह में इनको बांटा जाता है। कौन-कौन से होते हैं? चमियाल, वालिक, गहड़वाल और लमगड़िया। ये चार समूह, चार ग्रुप होते हैं जिनको खाम कहते हैं। चार खामों में इनको बांटा जाता है। आपको प्रश्न बन सकता है कि बगवाल खेलने वाले इनमें से कौन सा खाम नहीं है, तो ये चार खाम हैं जो आपको ध्यान रखने हैं।
नेक्स्ट है माघ मेला। माघ मेले की बात करें तो इस मेले को बाड़ाहाट का थौल भी कहा जाता है और यह मेला आपके उत्तरकाशी जनपद में लगता है। ठीक है, उत्तरकाशी में हर साल 14 जनवरी को यह मेला शुरू होता है और लगभग 8 दिन तक ये मेला चलता है। ठीक है, इस मेले में होता क्या है तो देखिए ये जो माघ मेला है, उत्तरकाशी का माघ मेला काफ़ी प्रसिद्ध है। आपको सीधा भी पूछा जा सकता है कि माघ मेले का आयोजन कहाँ होता है, तो ये उत्तरकाशी में होता है। ठीक है, जनवरी 14 जनवरी को ये मेला लगता है। इस मेले में जो ग्रामवासी होते हैं, जो ग्रामीण होते हैं, वो अपने अपने देवी देवताओं की डोली को सजाकर इस मेले के अंदर लाते हैं। ठीक है, तो माघ मेला काफ़ी प्रसिद्ध मेला है। नेक्स्ट है गेंदा कौतिक। देखिए जो गेंद का मेला होता है ये आपके मुख्यतः पौड़ी के निकट में एक मंदिर है, भटपुरी देवी मंदिर, यहाँ पर ये मेला लगता है। वैसे पूरे उत्तराखंड में इस मेले का आयोजन किया जाता है, लेकिन विशेषकर जो भटपुरी देवी मंदिर का जो मेला है ये काफ़ी प्रसिद्ध है। इस मेले का अन्य नाम पहाड़ी हॉकी है। तो गेंद का जो कौथिक होता है, गेंद का जो मेला होता है, इसे पहाड़ी हॉकी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है बैकुंठ चतुर्दशी मेला। बैकुंठ चतुर्दशी मेले की अगर मैं बात करूं तो ये आपके श्रीनगर के कमलेश्वर मंदिर में लगता है और यह प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है। देखिए पौड़ी के अंदर श्रीनगर में एक मंदिर है कमलेश्वर मंदिर। यह मंदिर संतान जो दाता है उसके रूप में यह मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है और यहाँ पर एक मेला लगता है बैकुंठ चतुर्दशी मेला। तो आपको पूछेगा यह मेला कहाँ लगता है, तो पौड़ी का श्रीनगर में कमलेश्वर मंदिर है, वहाँ पर इस मेले का आयोजन होता है और जो दंपत्ति होते हैं वो यहाँ पे संतान प्राप्ति हेतु पूजा अर्चना आदि करते हैं। नेक्स्ट है हरियाली पूड़ा मेला। देखिए हरियाली पूड़ा मेला की अगर मैं बात करूं तो यह मेला आपके नौटी गांव कर्णप्रयाग चमोली जनपद में लगता है। ठीक है, अब देखिए हरियाली मेला या हरियाली को लेकर के दो तीन पॉइंट हैं, तीन जगह पर हैं, तीनों आपको याद रखने हैं। अगर आपको पूछेगा हरियाली पूड़ा मेला कहाँ लगता है तो आप बताएंगे चमोली के कर्णप्रयाग में यह मेला लगता है, और अगर और ज़्यादा डिटेल में पूछेगा तो नौटी गांव में लगता है। ठीक है, लेकिन अगर आपको सिर्फ हरियाली मेले की बात की जाए, सिर्फ हरियाली मेला, ठीक है, हरियाली पूरा नहीं, सिर्फ हरियाली मेला अगर आपको पूछा जाए तो आप बताएंगे ये मेला नैनीताल में लगता है। ठीक है, सिर्फ हरियाली मेले की मैं बात कर रहा हूं। और अगर आपको हरियाली देवी मंदिर पूछा जाए तो आप बताएंगे रुद्रप्रयाग में। ठीक है, तो तीनों आपको ध्यान रखना है। हरियाली पूरा मेला चमोली में, हरियाली मेला नैनीताल में और हरियाली देवी मंदिर ये आपके रुद्रप्रयाग में स्थित है।
नेक्स्ट है टपकेश्वर मेला। देखिए टपकेश्वर मेला आप जानते हैं देहरादून के अंदर टपकेश्वर महादेव मंदिर है और यहीं पर टपकेश्वर मेले का आयोजन शिवरात्रि के अवसर पे किया जाता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है झंडा मेला। झंडा मेला देहरादून में होली के पांचवें दिन इसका आयोजन किया जाता है। पूछा जा सकता है कि झंडा मेला कहाँ लगता है, ये आपके देहरादून में होली के हर पांचवें दिन में ये लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है होएनसांग ने किस मेले को मोक्ष पर्व कहा था? तो देखिए होएनसांग ने जो कुंभ मेला है, कुंभ मेले को होएनसांग ने मोक्ष पर्व कहा था। ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि होएनसांग ने कुंभ मेले को क्या कहा था? मोक्ष पर्व। नेक्स्ट है पिरान कलियार बाबा का मेला। जो पिरान कलियार मेला है ये आपका रुड़की के कलियार गांव में लगता है, ठीक है। तो पिरान कलियार मेला कहाँ लगता है, जगह पूछेगा रुड़की, जनपद पूछेगा हरिद्वार। उत्तरायणी मेला, देखिए उत्तरायणी मेला यह मकर संक्रांति के अवसर पर लगता है, जिसे हम घुघुती बयार भी कहते हैं। और यह मेला इसीलिए प्रसिद्ध है क्योंकि 1921 में इसी मेले में कूली बेगार प्रथा जो थी उसका समापन यहाँ पे किया गया था, ठीक है। तो कूली बेगार प्रथा किस मेले में समाप्त की गई? तो ये आपके जो उत्तरायणी मेला है 1921 में आयोजित हुआ, इस मेले में जो कुली बेगार प्रथा थी उसे खत्म किया गया था, ठीक है, बागेश्वर के अंदर। अब यहां से कुछ हमारे प्रमुख उत्सव हैं, महोत्सव हैं, इनको देखते हैं और फिर इस वीडियो का एंड करते हैं। चलिए सबसे पहले आता है किस उत्सव को या किस महोत्सव को हिमालय महोत्सव भी कहा जाता है। तो हिमालय महोत्सव ये कहा जाता है जो आपका नौठा कौथिक उत्सव है, इसे हिमालय महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। कहाँ पे? तो ये आपका चमोली में एक मंदिर है आदि बद्री धाम। आदि बद्री धाम में जो नौठा कौथिक है इसे हिमालय महोत्सव कहते हैं। आपको पूछा जाएगा हिमालय महोत्सव का आयोजन कहाँ होता है? चमोली में। कौन से मंदिर में? तो आदि बद्री धाम में हिमालय महोत्सव लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है सुरकंडा उत्सव। सुरकंडा उत्सव की अगर मैं बात करूं तो टिहरी में आपका सुरकंडा देवी मंदिर है और यहीं पर यह मेल आपका उत्सव लगता है। नेक्स्ट है चरवाहों एवं कृषकों का उत्सव कौन सा है? तो चरवाहों एवं कृषकों का जो उत्सव है ये है आपका हिल यात्रा उत्सव। ये पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। मुख्यतः यह आपके पिथौरागढ़ जनपद में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो धान की रोपाई के समय जो पिथौरागढ़ जनपद है वहाँ पे हिल यात्रा उत्सव मनाया जाता है और इसे कृषकों का उत्सव या चरवाहों का उत्सव कहते हैं, ठीक है। कहा जाता है जो ये हिल यात्रा उत्सव है ये आपके पश्चिमी नेपाल की देन है। तो नेपाल की देन है हिल यात्रा उत्सव और इस जो उत्सव है इसमें एक डांस किया जाता है स्वांग नृत्य। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इसको ध्यान रखना है। आपको पूछा जाएगा इनमें से कौन सा नृत्य है जो हिल यात्रा महोत्सव से संबंधित है, तो स्वांग नृत्य इसमें किया जाता है।
नेक्स्ट है चमोली के सलूड़ डुंगरा गांव और सेलंग गांव में मनाया जाता है। इसको लेकर के प्रश्न हाल ही में कनिष्ठ सहायक में भी पूछा गया था। चमोली में आपको दो जगह याद रखनी है, सलूड़ डुंगरा गांव और सेलंग गांव, और यहीं पर मनाया जाता है रम्माण उत्सव। वैसे तो पूरे चमोली में मनाया जाता है, लेकिन यहाँ का जो उत्सव है रम्माण उत्सव, ये काफ़ी प्रसिद्ध है। तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, सलूड़ डुंगरा गांव और सेलंग गांव कहाँ है? चमोली में है और यहाँ पे रम्माण उत्सव को मनाया जाता है। रम्माण उत्सव को यूनेस्को की जो सूची है विश्व अमृत सांस्कृतिक धरोहर सूची, उसमें रम्माण को कब शामिल किया गया? तो यूनेस्को ने अपनी सूची में रम्माण नृत्य को 2 अक्टूबर 2009 में शामिल किया था। तो ये डेट भी आपको ध्यान रखनी है जिस दिन यूनेस्को ने रम्माण नृत्य को अपनी सूची में शामिल किया था। अंतिम प्रश्न है आपका आज का, पिथौरागढ़ में कंडाली उत्सव प्रत्येक कितने वर्षों में मनाया जाता है? देखिए जो कंडाली उत्सव है ये आपके पिथौरागढ़ जनपद में मनाया जाता है, हर बारह वर्षों में इसको मनाया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जा चुका है कि कंडाली उत्सव कितने वर्षों में मनाते हैं, बारह वर्षों में इसको मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे उत्तराखंड रिवीजन सीरीज़ का आज हमने पार्ट नंबर थर्टीन देखा, जिसमें हमने उत्तराखंड के त्योहारों, मेलों, उत्सवों की बात करी। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक इस सीरीज़ के जो पूरा रिवीजन सीरीज़ है, जिसमें हम अभी तक पूरे उत्तराखंड की हिस्ट्री को कवर कर चुके हैं, नदी, झील, पर्वत, पहाड़, सब कुछ हम अभी तक इन तेरह पार्ट्स के अंदर क्विक रिवीजन में हम इनको कर चुके हैं। सभी जनपदों के जो आपके प्रमुख पर्यटन स्थल हैं उनको भी हमने एक ही वीडियो के अंदर सभी के सभी तेरह जिलों का हमने रिवीजन किया था। ये सभी सीरीज़ आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड की आपको अदर सीरीज जो हैं, जैसे परीक्षावाणी के संपूर्ण नोट्स आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। इसके अलावा अजय रावत जी की जो बुक है वहां से काफ़ी सारे प्रश्न बनते हैं। पूरी बुक के वन लाइनर्स मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं और आपको वो पूरी सीरीज़, पूरे वन लाइनर्स आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। बलोदी जी की बुक के भी मैंने सभी वन लाइनर बनाए हैं, वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। इसके अलावा उत्तराखंड जिला सीरीज़, चाहे आप थ्योरी में पढ़ना चाहें, MCQs में पढ़ना चाहें, सारी सीरीज़ें आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही कमेंट, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you friends.